दोस्तों को सलाम। Legalized Corruption and Rule of Law हमारा मौजू है, बात करते हैं। साइफर टेक्नोलॉजी लेटेस्ट सियासी टेक्नोलॉजी है जो पाकिस्तान में आई है। साइफर टेक्नोलॉजी अमेरिका की ईजाद है और पाकिस्तान में साइफर टेक्नोलॉजी इंपोर्ट की गई, जिसकी बुनियाद के ऊपर इम्पोर्टेड हुकूमत बनाई गई। सात मार्च को साइफर टेक्नोलॉजी पाकिस्तान पहुंची और फिर पार्लियामेंट का तख्ता उलट दिया गया। इमरान खान की हुकूमत ख़त्म की गई और तेरह रुकनी पंडित माफिया हुक्मरान बन गई। ये साइफर टेक्नोलॉजी का कमाल था। अदालत रात को खुली और साइफर पर अमल दरामद हुआ। यह आईनी तकाजा था। सुप्रीम कोर्ट ने बताया था। साइफर इतना मजबूत था कि कि high court, supreme court, high court ने बताया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बताया कि अगर अदालतें रात को ना खुलती तो पाकिस्तान पर मार्शल लॉ लग सकता था। ऐसी नौइयत का साइफर था, लिहाजा पाकिस्तान को मार्शल लॉ से बचाने के लिए आधी रात की अदालत लगी, आइन पर अमल हुआ, आइन की हुर्मत बच गई और साइफर टेक्नोलॉजी पर अमल हो गया। पंडित माफिया की हुक्मरानी कायम हो गई। पार्लियामेंट ने कानून साजी की। पार्लियामेंट कानून साज अदारा है, कानून बनाता है और पार्लियामेंट जो साइफर टेक्नोलॉजी के नतीजे में कायम हुई, उसने कानून बनाया, करप्शन का कानून कायम किया, करप्शन को लीगलाइज किया। अब कानून ये है कि 50 करोड़ की करप्शन हो तो केस नैब में नहीं जाएगा, केस एफआईए के पास जाएगा, एंटी करप्शन के पास जाएगा। कानून बनाया गया कि बेनामी असासों के बारे में सवाल नहीं होगा। कानून बनाया गया कि रुकने पार्लियामेंट को गिरफ्तार करने के लिए स्पीकर से इजाज़त लेना पड़ेगी, सत खून माफ। कानून बनाया गया कि अगर एफआईए, एंटी करप्शन, नैब किसी पर करप्शन का इल्ज़ाम लगाएगी तो उस अदारे को एविडेंस देना होगा, साबित करना होगा। अब आप सोचिए कि वज़ीर आज़म करप्शन कर रहा है, रुकने पार्लियामेंट करप्शन कर रहा है, तो उसके ख़िलाफ़ नैब, एफआईए और एंटी करप्शन इंक्वायरी करेगी। भला क्यों करेगी? उसका क्या इंटरेस्ट है, उसका क्या मफाद है, उसका क्या इख्तियार है कि वो हुक्मरानों के ख़िलाफ़ इंक्वायरी करे, और अगर करे तो फिर सबूत भी पेश करे। तो ये कानून साजी की पार्लियामेंट। तो करप्शन का कानून पास हो गया, करप्शन कानून बन गई, करप्शन लीगलाइज्ड हो गई और करप्शन में जो मुलव्विस पंडित थे वो बरी हो गए, उनको बरी होना था और वो सब अब बरी हो चुके हैं। Rule of Corruption कायम हो गया तो Rule of Law कायम हो गया। यही Rule of Law है, Rule of Corruption he Rule of Law है। लिहाजा अब पाकिस्तान में हम दावा कर सकते हैं कि जनाब पाकिस्तान में Rule of Law है, Rule of Corruption he Rule of Law है। अब समाजी इर्तका को अगर देखें तो अदारे बनते हैं ज़रूरत के मुताबिक, समाजी इर्तका हो या बायोलॉजिकल इर्तका हो, गैर ज़रूरी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। जब Rule of Law बन गया है, कायम हो गया है, करप्शन को Rule of Law मान लिया गया है, तो अब दो बड़े अदारों की ज़रूरत ख़त्म हो चुकी, अदलिया और पुलिस। ये इर्तका के नतीजे में ख़त्म हो जाएंगे, ख़त्म होंगे। मुआशरे को, रियासत को इसकी ज़रूरत नहीं रही। Rule of Corruption है, Rule of Corruption ही कानून की हुक्मरानी है, वो कायम हो चुकी। अपने रिमार्क्स में जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने, काबिल एहतराम जज साहब ने पूछा, देखो कोई रह तो नहीं गया जिसने करप्शन के कानून से फ़ायदा नहीं लिया? जवाब आया, नहीं, सब इस गंगा में स्नान कर चुके हैं। अब कोई नहीं बचा है, सबने इस्तिफादा कर लिया है। तो इसलिए अब अदालतों का काम मुकम्मल हो गया है, पुलिस का काम मुकम्मल हो गया है, Rule of Law कायम हो गया है, इनकी ज़रूरत बाकी नहीं है। लिहाजा वो खुद ही छोड़ दे, वो खुद ही समझ ले, नहीं तो इर्तका का अमल फैसला कर देगा। दूसरा बंटवारा, पाकिस्तान का दूसरा बंटवारा मंसूबा है। एक बंटवारा उन्नीस सौ इकहत्तर में हो गया था। हाइब्रिड वार के नतीजे में बंटवारा हो गया था उन्नीस सौ इकहत्तर में। दूसरा बंटवारा की मंसूबाबंदी है, अमेरिकी सदर कहते हैं, बाइडन कहते हैं, पाकिस्तान एक ख़तरनाक मुल्क है, इसके एटमी असासे गैर मुनज़्ज़म हैं। रूस और चीन पर वो तनकीद करते हैं, पाकिस्तान को ख़तरनाक मुल्क करार देते हैं। बंटवारा तो हो चुका, इस बंटवारे के पीछे अमेरिका है, इंडिया है, क्वाड है और पाकिस्तान की पंडित माफिया है। ये हाइब्रिड इत्तेहाद है, ये हाइब्रिड वॉर है। पाकिस्तान का बंटवारा करने का मंसूबा बन चुका, लंदन प्लान बन चुका। फौज ने कहा है कि वो सियासत में हिस्सादार नहीं होंगे। अच्छी बात है, नहीं होना चाहिए। दहशत गर्दों ने स्वात पे कब्ज़ा किया है। पंडित माफिया इस्लामाबाद पे काबिज है। और पाकिस्तान में अस्सी फ़ीसद दलित हैं, अस्सी फ़ीसद दलित हैं, तेरह ख़ानदान पंडित हैं। पंडित जाने और दलित जाने, फौज बैरूनी दुश्मन के ख़िलाफ़ दफाई जंग लड़ रही है। पाकिस्तान पर हमला है। बंटवारे का जब ऐलान होगा तो दलित अस्सी फ़ीसद दलित और फौज इत्तेहादी होंगे माफिया के ख़िलाफ़, पंडित माफिया के ख़िलाफ़, जिसकी जायदादें, प्रॉपर्टी, बिजनेस, ऑफशोर कंपनियां इस मुल्क में नहीं हैं, वो काबिज हैं। जब वो बंटवारे का ऐलान करेंगे तब दलित पाकिस्तान के अस्सी फ़ीसद अस्सी फ़ीसद दलित और फौज इत्तेहादी होंगे और बंटवारा नहीं होगा। शुक्रिया।